Hey everyone, I am Pawan from TCML and आज की वीडियो की स्टार्टिंग हम एक स्टोरी से करेंगे। एंड स्टोरी क्या है कि आपको यहाँ पर एक रोड दिखाई दे रहा होगा एंड इस रोड के ऊपर दो बंदे और उनकी एक कार खड़ी है। और जो ये कार है ना, इसकी स्पेशल बात क्या है कि ये कार एक टू सीटर कार है। एंड मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल भी दे रखा है कि जो लैम्बोर्गिनी आती है वो भी टू सीटर आती है। ओके, एंड जो ये दो बंदे हैं ना, इनको इस कार के अंदर बैठकर कहाँ से कहाँ जाना है, लोकेशन नंबर वन से लोकेशन नंबर टू पर जाना है। ओके, एंड ये दोनों के दोनों बंदे कार के अंदर बैठे एंड लोकेशन नंबर वन से लोकेशन नंबर टू तक चले गए। ओके, तो ये हमारी पूरी की पूरी स्टोरी थी। एंड अब आप बोलेंगे कि सर आप समझाना क्या चाहते हो, तो देखिए मैं आपको समझाना चाहता हूँ Transferrin. एंड मैंने अब तक जितना भी बताया ना वो सारा बताया एकदम सिंपल लैंग्वेज के अंदर। और अब हम आते हैं बुक वाली लैंग्वेज के ऊपर। एंड बुक वाली लैंग्वेज को समझाने के लिए मुझे इस स्टोरी के अंदर थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। मतलब कि इस स्टोरी के अंदर मैंने तीन पॉइंट पर ज़्यादा फोकस किया था। एंड इन तीन पॉइंट्स में से नंबर फर्स्ट पॉइंट क्या है, two seater car. Number second point क्या है, दो बंदे। एंड नंबर थर्ड क्या है, रोड। ओके, तो मैं बुक वाली लैंग्वेज को समझाने के लिए इन तीन चीज़ों को बुक वाली तीन चीज़ों से एक्सचेंज कर रहा हूँ। ओके, मतलब कि जो कार है उसकी जगह मैं क्या ले रहा हूँ, मतलब जो टू सीटर कार है उसकी जगह मैं ले रहा हूँ Transferrin. रोड को मैं क्या बोल रहा हूँ, blood vessel. And blood vessel के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, हमारा ब्लड। तो मैंने यहाँ पर स्लेश लगा के ब्लड लिख रखा है। एंड थर्ड क्या है, पैसेंजर, उन्हें मैं क्या बोल रहा हूँ, एफ ई प्लस थ्री। मतलब कि अभी तक मैंने जो स्टोरी बताई है उसमें आपको क्या मिलेगा, two seater car, road and passenger. And जब आप इस टॉपिक को बुक से पढ़ोगे तो वहाँ पर आपको क्या मिलेगा, transferrin, blood and F E plus three. And जो मैंने ये तीन चेंजेस किए हैं इन्हें भी मैं यहाँ पर स्टोरी के अंदर कर देता हूँ। तो देखिए टू सीटर कार, इसको क्या करना है, Transferrin. तो मैं ब्लू वाला सेलेक्ट करता हूँ एंड जो हमारी ये टू सीटर कार है इसे मैं क्या कर रहा हूँ, Transferrin. तो मैं यहाँ लिख देता हूँ टी आर ए एन एस, मैंने शॉर्ट में लिख दिया। सेकंड चेंज क्या है कि जो रोड है उसे क्या करना है, ब्लड। देखिए ना, ब्लड वेसल या ब्लड, तो मैं यहाँ ब्लड लिख रहा हूँ। तो ये पूरा का पूरा रोड है, इसको मैं क्या लिख रहा हूँ, ब्लड। एंड थर्ड चेंज क्या है कि जो पैसेंजर है उनको क्या कर रहा हूँ, एफ ई प्लस थ्री। मतलब कि जो ये दो बंदे हैं इनको मैं क्या करूँगा, एफ ई प्लस थ्री। तो एक हो गया ये F E plus three and second ये हो गया F E plus three. Okay, and अब मैं इस स्टोरी को, पहले मैंने क्या बताई थी सिंपल लैंग्वेज में, और अब मैं इस स्टोरी को बुक वाली लैंग्वेज के अंदर बताऊं तो क्या होगा कि टू एफ ई प्लस थ्री के मॉलिक्यूल Transferrin के अंदर बैठकर ब्लड के थ्रू लोकेशन नंबर वन से लोकेशन नंबर टू पर जा रहे हैं। लोकेशन नंबर टू यानी कि सेल।
मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, एफ ई प्लस थ्री के टू मॉलिक्यूल Transferrin के अंदर बैठकर ब्लड के थ्रू लोकेशन नंबर वन से लोकेशन नंबर टू पर जा रहे हैं। एंड लोकेशन नंबर टू क्या होगी? हमारी बॉडी की सेल्स। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे। एंड मैं थोड़ा और थ्योरेटिकली लिखूं तो वो है साइड में, मतलब कि जो Transferrin है ये क्या होती है? Iron binding glycoprotein. देखिए जो मैं बता रहा हूँ ना, यही लैंग्वेज आपको बुक के अंदर मिलेगी। ओके, एंड मैंने आपको स्टोरी से सिंपल कर ही दिया, तो मैं अब आपको इस बुक की लैंग्वेज को स्टोरी से कोरिलेट कर रहा हूँ, क्योंकि जो ये लिखा है ना वो अलग नहीं है, ये भी पूरी की पूरी स्टोरी ही है जो मैंने आपको इस वीडियो में पहले बताई थी। तो यहाँ क्या लिखा है? Transferrin ये क्या होती है? Iron binding glycoprotein. And transferrin इसको मैंने क्या बताया? कार। तो यस, इस कार के ऊपर दो बंदे बैठ रहे हैं, दो बंदे यानी कि एफ ई प्लस थ्री बैठ रहा है। एंड कार के ऊपर बंदे बैठना यानी कि एफ ई प्लस थ्री हमारा Transferrin से बाइंड हो रहा है। तो ऑफकोर्स हमारी Transferrin से iron बाइंड हुआ तो हो गई ना iron binding protein, sorry glycoprotein. तो वही लिखा है Transferrin यानी कि जो कार है, मैं लिख भी देता हूँ, Transferrin यानी कि car, sorry two seater car. Transferrin यानी कि टू सीटर कार, ये क्या होती है? Iron बाइंडिंग ग्लाइकोप्रोटीन होती है। और iron भी कौन सा बाइंड होगा? F E plus three form वाला। देखिए ना, F E plus three story में F E plus three, F E plus three तो बताया था। एंड सेकंड पॉइंट क्या है? Transferrin ये क्या होता है? Iron transporter. यस, जो हमारी कार है, जो हमारा Transferrin है, इसने क्या किया? दो एफ ई प्लस थ्री के मॉलिक्यूल को बैठाया और उन्हें लोकेशन नंबर वन से लोकेशन नंबर टू पर ले गया, मतलब ट्रांसफर कर दिया। फर्स्ट लोकेशन से सेकंड लोकेशन पर ट्रांसफर कर दिया, किसका? एफ ई प्लस थ्री के मॉलिक्यूल का। किसके थ्रू? ब्लड के थ्रू। और किसने किया? Transferrin ने किया। तो वही लिखा है transferrin iron transporter, F E transporter. Third point क्या है? Transferrin present in blood. Yes, transferrin यानी कि कार, जो कार है वो हमारी, जो कार है वो रोड के ऊपर चलती है, यानी कि जो Transferrin है वो कहाँ पर प्रेजेंट होता है? ब्लड में प्रेजेंट होता है। अरे मैंने बताया ना, रोड मतलब ब्लड, Transferrin मतलब कार। ओके, तो आई होप आप इन तीनों पॉइंट को समझ गए होंगे कि ये तीनों पॉइंट अलग नहीं है। जो मैंने यहाँ पर स्टोरी बताई है उसी के अंदर ये तीनों पॉइंट कवर हो जाएंगे। ओके, एंड Transferrin अगर आपको इसे और भी डिटेल से पढ़ना है तो ये आपको कहाँ मिलेगा? iron absorption के अंदर। एंड आज की हमारी वीडियो यहीं पर फिनिश होती है। बाय।